नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बांग्लादेश प्रीमियर लीग की जो मैच है CCH versus KHT की मैच की डिटेल्स के बारे में बात करेंगे, पिच रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे, दोनों टीमों के प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी उसके बारे में बात करेंगे, कुछ स्टैट्स मैं आपको दिखाऊंगा जो कि आपको हेल्प कर सकते हैं अपनी टीम बनाने में। उसके बाद मैं कुछ प्लेयरों के स्टैट्स भी आपको दिखाऊंगा जिससे कि आपको अच्छे खासे अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। आखिर में आपको आपको मैं टीम ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम भी दिखाऊंगा जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मैच के डिटेल से। मैच है बांग्लादेश प्रीमियर लीग की आ, मैच नंबर नौ है दोस्तों, Chattogram Challengers versus Khulna Tigers के बीच ये मैच है। वेन्यू की अगर बात करें तो जहूर अहमद चौधरी स्टेडियम चटग्राम है। डेट और टाइमिंग की बात करें तो ट्वेंटी एथ ऑफ जनवरी यानी आज के दिन एक बजे ये मैच होने वाला। आप ये मैच अगर लाइव देखना चाहते हैं तो लाइव स्ट्रीमिंग देख सकते हैं फैन कोड पर। अब बात करते हैं पिच रिपोर्ट की, तो the pitch the wicket is expected to favour तो batters batters and bowlers having said the teams unaware how to wicket play since it the first match tournament and hence bowling first is good option. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे बैटिंग और बॉलिंग दोनों को मदद मिल सकती है। हो सकता है कि यहाँ पे बैटिंग को थोड़ा कम लेकिन गे, गेंदबाजी को थोड़ा ज़्यादा मदद मिले शुरुआत में, तो इसी वजह से यहाँ पे टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी लेना ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि सेकंड हाफ में हो सकता है कि बैटिंग ज़्यादा अच्छी हो, तो इसीलिए यहाँ पे बॉलिंग फर्स्ट लेना अच्छा ऑप्शन है। दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ पे एवरेज स्कोर इस ग्राउंड का है एक सौ अड़सठ का। वही अगर फर्स्ट इनिंग की टोटल का बात कर की जाए तो एक सौ छिहत्तर की, यानी पिच रिपोर्ट से थोड़ा अलग है। दोनों टीमों के लास्ट पांच मैचेस की अगर बात कर ली जाए परफॉर्मेंस की, तो पहले बात करते हैं CCH की। पहले पैच उन्होंने जो लास्ट पांच मैच खेले उसमें उनका परफॉर्मेंस कुछ इस तरह से रहा है, win win loss loss win.
वही अगर देखें तो यहाँ पे इन्होंने तीन मैचेस जीते तो दो मैचेस हारे हैं। वही अगर बात करें KHT के परफॉर्मेंस की तो उन्होंने कुछ इस तरह से परफॉर्मेंस किया है, loss win loss win win. तो यहाँ पे भी देख सकते हैं इन्होंने भी यहाँ पे पांच जो लास्ट मैच खेले उसमें उन्होंने भी तीन विन किए और दो लॉस किए, यानी काफ़ी कटे कांटे की टक्कर हो सकती है। तो दोनों मैचेस ने लास्ट पांच मैचेस में तीन विन किए और दो हारे। अगर प्रोबेबल इलेवन की बात कर ली जाए तो सबसे पहले बात करते हैं चटग्राम चैलेंजर्स की प्रोबेबल इलेवन की, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। K Lewis, Will Jack, A Hussain, Shabbir Rahman, Mehedi Hasan Miraz, B Howell, S Patwari, Naeem Islam, N Ahmed, R Rahman Raja और एस इस्लाम। इस तरह से रहेगी प्रोबेबल इलेवन चटग्राम चैलेंजर्स यानी C H C C H की। तो आप इसे प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन भी कह सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बात करते हैं खुलाना टाइगर्स की प्रोबेबल इलेवन की, तो वो किस तरह से रहेगी, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। टी एस एन रॉय तालुकादार, सौम्य सरकार या फिर नाबिल सहमद, मेहंदी हसन, मुस्तफिजुर रहमान, यासिर अली चौधरी, थिसारा परेरा, एफ रेजा, एस सुनाव, नवीन उल हक और के इस्लाम रबी। इस तरह से रहेगी प्रोबेबल इलेवन खुलाना टाइगर्स की, या फिर आप इसे भी प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन जरूर कर सकते हैं। अब मैं कुछ प्लेयरों के स्टैट्स आपको दिखाऊंगा जिससे कि आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बना से बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। तो सबसे पहले हमारे हॉट पिक्स और टॉपिक्स हम इन्हें कहेंगे, तो सबसे पहले हमारे हॉट पिक्स और टॉपिक्स रहेंगे बी वॉवेल। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। तीनों मैचेस में इन्होंने तीस के आसपास ही रन बनाए हैं और उनको एक विकेट भी मेरे ख्याल से मिला है। अभी तक तीन मैचेस में उन्होंने एक सौ बारह रन बनाए और एवरेज उनका छप्पन का है और एक सौ उन्यासी का उनका स्ट्राइक रेट रहा है। तो उनका स्ट्राइक रेट काफ़ी ज़बरदस्त रहा है, तो इसीलिए एक विकेट भी उनको मिला है। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों, मेहंदी हसन मिर्जा है। He got six wicket in three matches in this tournament and also scored sixty four run with the bat. जी हाँ दोस्तों, मेहंदी हसन मिर्जा की बात करें तो तीन मैचेस में छः विकेटें ले चुके और साथ ही साथ चौंसठ रन भी अपने बल्ले से उन्होंने बनाए हैं। अगले हमारे हॉट पिक्स रहेंगे Thisara Perera. In two matches in this competition he has scored thirty six run and has also pick a wicket. जी हाँ दोस्तों, अभी तक उनके नाम के अनुरूप उन्होंने परफॉर्मेंस तो नहीं किया है, सिर्फ छत्तीस रन बना है जो मैचेस उन्होंने खेले उसमें, और एक ही विकेट उनके नाम लगा है। तो फिर भी हम इनको ज़रूर हॉट पिक्स में रखेंगे दोस्तों, क्योंकि काफ़ी अच्छे प्लेयर है, हम सबको पता है। अगले जो हमारे हॉट पिक्स रहेंगे रॉनी तालुकादार है। He has scored 68 run in the last two matches and with the high score is 61। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने अभी तक इस दो मैचेस में दो मैचेस में उन्होंने अड़सठ रन बनाए और जिसमें भी उनका एक हाई स्कोर है इकसठ रन का, तो इसीलिए मैंने इनको यहाँ पे भी हॉट पिक्स में रखा है। सबसे बढ़िया हॉट पिक्स है ही है Will Jack है। He has scored seventy four run with the bat in this tournament in three matches. जी हाँ दोस्तों, तीन मैचेस में इन्होंने चौहत्तर रन बनाए हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस ये कर रहे हैं। तो ज़रूर आप इनको अपनी टीम में ले सकते हैं, इनको ट्राई ज़रूर लेना है आपको। तो अब चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और देख लेते हैं ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो इसके लिए हमें जाना होगा ड्रीम इलेवन के ऐप पे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हम ड्रीम इलेवन के ऐप पे आ चुके हैं। अब उस मैच की बात करें तो यहाँ पे दिख ही रहा है वो मैच, मैं हाईलाइट करके दिखा देता हूँ एक बार। ये वो मैच है, इस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक यहाँ पे टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएटर टीम पर क्लिक करनी होगी, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को लेना है, किसको नहीं लेना है और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए माई टीम पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त बनने वाली। तो कीपिंग में हमारे पास दो ऑप्शन मतलब ऑप्शन तो बहुत है, लेकिन प्लेइंग इलेवन में दो ही प्लेयर रहे पिछले कुछ मैचेस से, और वो है के लेविस और मुशफिकुर रहीम। तो सबसे पहले टीम में हम सिर्फ और सिर्फ के लेविस के साथ जाने वाला, क्योंकि मुशफिकुर के लेविस काफ़ी टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी के लिए आते हैं, मुशफिकुर रहीम पाँचवें नंबर पर बल्लेबाजी के लिए आते हैं। तो इसी वजह से के लेविस को ज़्यादा लेना है हमें, क्योंकि के लेविस अच्छी खासी बैटिंग भी कर लेते हैं और अभी तक अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी रहा है। बैटिंग की बात करें तो एंड्रू फ्लेचर को लिया है मैंने, शब्बीर रहमान को लिया है और ऑफकोर्स Will Jack को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो आप इस तरह से कर सकते हैं, इन इनको अपनी टीम में लेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, फिर से बात करें फ्लेचर, शब्बीर रहमान और Will Jack. अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो मैं इस बार चार ऑलराउंडर्स के साथ जा रहा हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं बी वॉवेल को भी लिया है मैंने, तिसारा परेरा को भी लिया है, मेहंदी हसन मिर्ज़ा को भी ले लिया है और मेहंदी हसन को भी लिया है। तो यहाँ पे चार ऑलराउंडर्स हमारे पास, ज़रूर आप इन चारों के साथ जा सकते हैं और अगर चारों के साथ जाएंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप इनकी वजह से ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है, तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं। चलिए गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे के इस्लाम रवि को लिया है, एस इस्लाम को लिया है और एन अहमद को इस टीम में शामिल कर लिया है। तो इस तरह से तीन गेंदबाज है और तीनों ने अभी तक काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इन तीनों के साथ भी जा सकते हैं, इन तीनों पर भी भरोसा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों कंटिन्यू पर क्लिक करना है हमें और देख लेना है कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो सबसे पहली टीम में ऑफकोर्स मैं मेहंदी हसन मिर्ज़ा को कैप्टन बना रहा हूँ और बी वोवेल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। चलिए बना रहा हूँ। चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे देख सकते हैं कीपिंग में एक कीपर को लिया है, वो है के लेविस। इसके अलावा किसी और कीपर को मैं इस टीम में नहीं लेने वाला हूँ। अगले जो है बैटिंग की बात करें तो बैटिंग में मैंने एंथर फ्लेचर को लिया है, शब्बीर रहमान को लिया है, Will Jack को लिया है। वही अगर बात करें तो ऑलराउंडर्स में मेरे पास चार ऑलराउंडर रहने वाले, तिसारा परेरा भी है, बी वोवेल भी है, मेहंदी हसन भी है, मेहंदी हसन मिर्ज़ा भी है। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर है और आप सबको पता होगा कि ऑलराउंडर्स हमें बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, तो हमें ज़्यादा फ़ायदा हो इसीलिए मैंने यहाँ पे चार ऑलराउंडर्स को लिया है। अगर बात करें तो गेंदबाजी की तो के इस्लाम रबी को मैंने ले लिया है, एन अहमद को लिया है और एस इस्लाम को मैंने इस टीम में शामिल किया है। इन तीनों गेंदबाजों ने अभी तक सबसे बढ़िया गेंदबाजी की है और अच्छी खासी विकेटें निकाली है, तो ज़रूर आप इन तीनों गेंदबाजों को लेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो इसके बाद अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने बी वॉवेल को कैप्टन और मेहंदी हसन मिर्ज़ा को वाइस कैप्टन बनाया। बी वॉवेल काफ़ी अच्छे कंसिस्टेंसली अच्छे खासे रन बनाए, तीस से ज़्यादा ही रन बना रहे हैं दोस्तों, तो इनको कैप्टन बनाना बनता है। तो वही अगर मेहंदी हसन मिर्ज़ा की बात करें तो एक बार उन्होंने चार विकेट लिए थे, दूसरी मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस था, इतना बढ़िया नहीं था, और तीसरी मैच में भी इन्होंने मेरे ख्याल से तीन चार विकेट्स लिए थे। तो इस वजह से मेरे ख्याल से दो विकेट लिए थे और कुछ रन बनाए थे, तो इस वजह से इनको वाइस कैप्टन बनाना ज़रूरी है दोस्तों। दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना ज़रूरी है, लेकिन आप कहीं ना कहीं मेहंदी हसन मिर्ज़ा को कैप्टन भी बना सकते हैं क्योंकि ये अच्छे खासे प्लेयर है, तो ज़रूर आप इनको एक जगह पे कैप्टन बना सकते हैं। हो सकता है मैं भी आपको बना के दिखा दूँ। तो इस टीम को मैं ऑफकोर्स आपको सजेस्ट करूँगा सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि ये टीम ग्रैंड लीग आपको जिता सकती है, क्योंकि ग्रैंड लीग जीत जीतने वाले हैं आप इस टीम से। मुझे लगता है कि काफ़ी ज़बरदस्त और अच्छी टीम बनी है, तो आपको इसीलिए कह रहा हूँ कि आपको सिर्फ और सिर्फ इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए आपको बिल्कुल भी इस टीम को यूज़ नहीं करना है। तो इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ।
तो जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे एक टीम में तो कम से कम हमें मुशफ़िकुर रहीम को ज़रूर लेना है दोस्तों, क्योंकि अगर उनकी टॉप ऑर्डर फेल हो जाती है तो उस टीम को संभालने वाले जो प्लेयर है वो रहेंगे मुशफ़िकुर रहीम। हम सबको पता है एक्सपीरियंस प्लेयर है, काफ़ी बढ़िया बैटिंग करते हैं और ज़रूरत पड़ने पर अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से भी खेल सकते हैं, तो इनको हम टीम से दूर नहीं रख सकते। जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा टीमों से दूर नहीं रख सकते, एक टीम में हम कम से कम इनको ज़रूर ले सकते हैं, तो इनको यहाँ पे मैंने ले लिया है। बैटिंग की बात करें तो इस बार चार बल्लेबाजों को मैं ले रहा हूँ। शब्बीर रहमान को लिया, हाँ एंड्रू फ्लेचर को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है क्योंकि हर टीम में एक जैसे प्लेयर रहेंगे तो हमें कोई फ़ायदा नहीं होगा दोस्तों, तो हमें कुछ ना कुछ चेंजेस करने होंगे, चाहे वो बड़े भी चेंजेस करने पड़े लेकिन करने ज़रूर पड़ेंगे। शब्बीर रहमान को लिया, आर तालुकादार को लिया, Will Jack को वापस यहाँ रखा है मैंने और वाई अली चौधरी को भी इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से चार बल्लेबाजों को लिया है और चारों ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है। ऐसा नहीं कि, कि इसमें से किसी ने खराब परफॉर्मेंस किया है, इन चारों ने अभी तक अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इन चारों के साथ जा सकते हैं। उसके बाद ऑलराउंडर की बात करें तो बी वॉवेल तो है ही दोस्तों हमारे पास, एन इस्लाम भी है हमारे पास, लेकिन मेहंदी हसन मिर्ज़ा भी है। यहाँ पे दो जो प्लेयर मैंने ड्रॉप किए हैं वो है तिसारा परेरा और मेहंदी हसन, जो कि मेहंदी हसन मिर्ज़ा नहीं है दोस्तों, मेहंदी हसन अलग से और एक प्लेयर है, उनको मैंने ड्रॉप किया है। तो थोड़ा रिस्क कम है दोस्तों, क्योंकि इन दोनों का परफॉर्मेंस जो हमने लिए उनसे थोड़ा ख़राब रहा है। हाँ, एन इस्लाम से थोड़ा अच्छा रहा है, लेकिन एन इस्लाम को भी कहीं ना कहीं लेना ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इस्लाम रबी को लिया है, एस इस्लाम को वापस लिया, दोनों को लिया है वापस। तीसरे जो गेंदबाज है यहाँ पे फिर से मैंने चेंज कर लिया, आर रहमान राजा को लिया है। ये भी अच्छी खासी गेंदबाजी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको एक टीम में ज़रूर ले सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया Will Jack को। जी हाँ दोस्तों, इनको कहीं ना कहीं कैप्टन बनाना ज़रूरी है। शब्बीर रहमान को मैंने वाइस कैप्टन बनाया। टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में मैंने चेंज कर लिया है, मुशफ़िकुर रहीम को लिया है। हाँ, एक टीम में इनको लेना ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि अगर इनकी टॉप ऑर्डर फेल होती है तो ये इस टीम को संभाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद अगर बात करें तो बैटिंग की, शब्बीर रहमान को मैंने लिया है, वाई अली चौधरी को लिया है, आर तालुकादार को लिया है, Will Jack को वापस लिया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो इस बार तीन ही ऑलराउंडर को मैं ले रहा हूँ। एन इस्लाम को लिया है, बी वोवेल को लिया है और मेहंदी हसन मिर्ज़ा को यहाँ पे फिर से ले लिया है। गेंदबाजी की बात करें तो इस बार मैंने केसला रब, रबी को लिया, एस इस्लाम को लिया और आर रहमान राजा को लिया है।
तो काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है दोस्तों। ऑफकोर्स आप इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए फिर भी कहूँगा कि दोनों के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छी खासी दोनों टीमों के लिए फिफ्टी फिफ्टी परसेंट आप यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे मैंने Will Jack को कैप्टन बनाया और शब्बीर रहमान को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं और अच्छी खासी बैटिंग कर रहे हैं, तो ज़रूर आप इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाएंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग भी कर सकते हैं। लेकिन मैंने इस टीम को आपको दोनों लीगों के लिए कहा है, बैट स्मॉल लीग के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं और ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये आप पर निर्भर करता है आपको कौन सी लीग के लिए इस टीम को यूज़ करना है। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तीसरी और आखिरी टीम में मैंने कीपिंग में वापस के लेविस को ले लिया है। इसके अलावा किसी और कीपर के साथ में नहीं जाऊंगा। बैटिंग की बात करें तो तीन ही बल्लेबाजों को मैंने लिया है। एंड्रू फ्लेचर को वापस ले लिया है। इस बार मैंने शब्बीर रहमान और आर तालुकादार को ड्रॉप किया है। Will Jack को भी मैंने यहाँ पे ड्रॉप किया है, क्योंकि हर टीम में एक जैसे प्लेयर हो और अगर वो सभी फेल हो जाए तो हमें हर टीम हमारी पिट जाएगी। लेकिन हम अगर यहाँ पे थोड़ा रिस्की भी खेलें और एक आध बड़े प्लेयर को भी छोड़े तो कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों। हाँ, पिटने के चांसेस ज़्यादा है इस टीम के, लेकिन आपके ग्रैंड लीग जीतने के भी चांसेस ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि मैंने थोड़े हटके प्लेयर यहाँ पे शामिल किए तो वो अगर ज़्यादा परफॉर्मेंस करते तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो फिर से बताता हूँ, एंड्रू फ्लेचर को मैंने ले लिया, वाई अली चौधरी को ले लिया और तीसरे यहाँ पे एस पतवारी को लिया। हाँ, इनका परफॉर्मेंस थोड़ा मतलब इतना अच्छा नहीं है जितना चाहिए, लेकिन प्लेयर अच्छे दोस्तों, तो इनको एक आध टीम में आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। इनको मैंने यहाँ पे इसीलिए लिया है। आप भी इस तरह से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। काफ़ी अच्छे प्लेयर है, टैलेंटेड प्लेयर है, लेकिन परफॉर्मेंस तीन मैचेस में इनका ज़रूर ख़राब रहा है, लेकिन आप इनको एक टीम में ज़रूर लीजिएगा। चलिए दोस्तों ऑलराउंडर्स की बात करें तो इस बार फिर से तीन ऑलराउंडर मेरे पास, बी वॉवेल को मैंने रखा है, इस बार फिर से तिसारा परेरा को भी ले लिया है और मेहंदी हसन मिर्ज़ा तो हमारे हर टीम में रहने वाले। इसके बाद अगर गेंदबाजी की बात करें तो मैंने चार गेंदबाजों को यहाँ पे लिया है दोस्तों, जैसे कि देख पा रहे के इस्लाम रबी को लिया है, नवीन उल हक को पिछले टीमों में नहीं ले पाए थे उनको ले लिया, एस इस्लाम को लिया है और चौथे गेंदबाज है एन अहमद को भी यहाँ पे ले लिया। तो इस तरह से चार गेंदबाजों को मैंने इस टीम में ले लिया है। अगर आप चाहे तो एफ रेजा को भी यहाँ पे ट्राई कर सकते, ये भी अच्छे खिलाड़ी है, लेकिन परफॉर्मेंस फिर से कहूँगा थोड़ा डाउन है, तो आप सोच समझ के इनको लीजिएगा, अपने हिसाब से इनको लीजिएगा। अगर बात करें तो यहाँ पे और भी ऑप्शन है, एम इस्लाम है, आर रहमान राजा है, तो ये भी दो प्लेयर अच्छे हैं दोस्तों, तो ज़रूर आप इनको ट्राई कर सकते हैं। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन मैंने मेहंदी हसन मिर्ज़ा को बनाया और तिसारा परेरा को वाइस कैप्टन बनाया। जी हाँ दोस्तों, तिसारा परेरा को ले और कहीं भी कैप्टन या वाइस कैप्टन ना बनाए, ऐसा थोड़ा मुश्किल है दोस्तों। तो चलिए टीम प्रीव्यू कर देता हूँ। जैसे कि देख पा रहे के लेविस को मैंने लिया है कीपिंग में, इसके अलावा किसी और को नहीं ले रहा हूँ। उसके बाद Andre Fletcher, Y Ali Chaudhary, S Patwari, इस तरह से तीन बल्लेबाज लिए, तीनों के तीनों अच्छे खासे बैट्समैन है। हालांकि पतवारी का परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन ज़रूर है, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं दोस्तों। फिर से कहूँगा, अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो तीन ऑलराउंडर्स है मेरे पास, तिसारा परेरा, बी वॉवेल और मेहंदी हसन मिर्ज़ा। तो इस तरह से तीनों के अच्छे अच्छे खासे ऑलराउंडर, बेस्ट ऑलराउंडर से ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। अगर बात करें गेंदबाजी की तो इस बार चार गेंदबाजों को मैंने लिया है, के इस्लाम रबी को लिया है, एन अहमद को लिया है, नवीन उल हक को लिया है और एस इस्लाम को इस टीम में शामिल कर लिया है। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, अच्छी खासी टीम बनी है, हटके टीम बनी है, तो ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग के लिए दोनों के लिए अच्छी टीम है। आप अगर यूज़ करेंगे तो काफ़ी बढ़िया है, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा चांसेस रहेंगे जीतने के, क्योंकि यहाँ पे थोड़े अनएक्सपेक्टेड मैंने चेंज किए, जो अगर खेल जाते हैं अच्छा परफॉर्मेंस कर जाते तो आज आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि काफ़ी बढ़िया टीम बनी है। और हाँ, आप तो स्मॉल लीग के लिए इसे थोड़ा सोच समझ के यूज़ कीजिएगा, काफ़ी अच्छी टीम है ज़रूर, लेकिन कुछ प्लेयर ऐसे जो मैंने छोड़े हैं वो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर चुके हैं, तो इस वजह से ग्रैंड लीग के लिए थोड़ा ग्रैंड लीग के लिए तो आप लगाइएगा दोस्तों, लेकिन स्मॉल लीग के लिए सोच समझ के लगाइएगा। चलिए दोस्तों, कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेहंदी हसन मिर्ज़ा को एक ही टीम में वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन कैप्टन अभी तक नहीं बनाया था, तो उनको कैप्टन ज़रूर बना लूँगा मैं, और तीसरा परेरा को मैंने वाइस कैप्टन बना लिया है। दोनों की दोनों अच्छे खासे ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो आपको डबल पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं, और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि आप अगर इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं या फिर कुछ कैप्टन और वाइस कैप्टन चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, क्योंकि काफ़ी अच्छी टीमें बन गई है। और अगर कुछ चेंजेस रहते हैं तो मेरी टेलीग्राम को लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए, वहाँ जाके आप उसे ज्वाइन कर लीजिए, ताकि चेंजेस के बारे में मैं आपको समय पे बता सकूँ और अपडेट दे सकूँ। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।